और मैं बन गई हूँ बिग बॉस ओला की फिर्स्ट क्याप्टरी चुकि मैं हूँ क्याप्टरी की रूम में अब तक पुल जड़ी नहीं इस बार है बम का गोला क्यूंकि है ये बिग बॉस सोला पुल जड़ी नहीं इस बार है बम का गोला क्यूंकि है ये बिग बॉस सोला क्या बोला क्या बोला बिग बॉस सोला जी हां यहां कोई रोना धोना नहीं बस होगा खेला सरकस का खेला क्यूंकि है बिग बॉस सोला वाह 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 इस जमीन इन पर कदम रखने की ख्वाहिश बहुत से रोग करते हैं जैसे कहते हैं भारत में अगर स्वर्ग कहीं है तो कश्मीर में हैं तो entertainment industry के लिए स्वर्ग की भूमी ये बिग बॉस है जिसे कदम रखने के लोग इन तड़कते रहते हैं पता नहीं क्या क्या करते हैं कि उनके काफी खूपसूरत है सरकस की थीम है और काफी इंट्रेस्टिंग वाइबरंट कलरफुल और दिल्चस्प जितने शब्द मैं कहूं वो कम होंगे यहां से एंट्री घर के अंदर की होगी यह है विद बॉस का लोगो जहां से शो स्टार्ट होगा आप देख सकते हैं और बह आए गया है ओहो हो तो इस बार जो वो पिछली बार विश्व शुन विश्व शुन्तरी जो थी उनकी जगह पर रंगीन घोड़ा है तिलस्मी घोड़ा है क्या यह किसी की खौईशे पूरी करेगा या फर इसके नीचे कोई कहानिया परवान चड़ेंगी यह तो वक्त बत आ रहे हैं वो कपल्स जो बाहर के एरियास में यूही बिचा रहे हैं यहां वहां पड़े रहते थे इस बार उनकी पड़े रहने के लिए अच्छी अरस्ता की गई है बहुत खूपसूरत कॉर्णर है लोगों में होड होगी कोई तो दो लोग होंगे जो इस पर अपना हग जमालेंगे और बाकी लोग उनकी बिचिंग करेंगे और बाहर उनकी ट्रोलिंग और शिपिंग दोनों की जाएगी मेरा प्रडिक्शन है उन लोगों का यह फेवरेट स्पॉर्ट हो सकता है काफी अच्छा है कलरफुल है और लोगों कहीं अट्रैक्ट करेगा कि भीया आए और यह देखिए और मेजनाइन ओके पहली बार पहली बार विद्बॉसिक घर में सीडियां है और उसके उपर का एक प्रॉपर एरिया है और वो भी ऐसा वैसा नहीं काफे दिल्चस्प एरिया बड़ा है यह आप देख सकते हैं ओह रिंग है यह साइकल की रिंग और वो जो खत्रे वाला खेल होता था हम लोग देखते हैं जहां राउंड बाले सरकल में साइकल चलानी पड़ती थी और उसके बाद चलेगा वक्त के साथ पर एक और कॉर्णर यहां पर है आप देख सकते हैं एक और कॉर्णर काफी दिल्चस्प कॉर्णर है सिटिंग एरिया बहुत आरे कोने हैं इस बार बैठने के लिए आस्मान से उत्रे और खजूर पर अठके जी हां जिम एरिया ओहो काफी जिम एरिया इंट्रेस्टिंग लग रहा है और थोड़ा जिम का एक्विप्मेंट भी काफी अच्छा लग रहा है ओ बीगी बीग स्ट्रॉंग मेरी फेविट मशीन सलमान खान का ना खुद का ब्रा जलान की मशीन है तो यहाँ पर बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स भी आते हैं जिनके वकाउट के वीडियो काफी आप पिछे समालेगा वकाउट की वीडियो काफी ज्यादा पॉप्रियर होते हैं आसम जिनों ने बहुत लोगों को इंस्पायर किया वकाउट करने के लिए तो देखना है क्या होता है यह में कुछ होता है यह नहीं कोई असा ना इस जञए कोई अधकर करने मादाना हो असा होगा क्या एक और क्षिस्प्राइब और यह यहां पर द गडिये को बहु striking के इतिहास में पहली बार ओपन एरिया में एंक्लोजड एरिया जोजट टैप बंद जगा है जहां पर बैठ कर आर्राम से चिल कर सके एसी कब लोर भी है यह यहां पर क्या एसी नहीं है पर लेकिंगे काफी ठंडा है दिन में किसी को बैठना हो तो धूप है हाला कि डिसेंबर में नवंबर में मौसम अच्छा आता है और दो काउचेज है तो बहुत सारी गॉसिप करने के लिए इस बार गॉसिप को बहुत प्रमोट करने वाले भी या बिग बॉस तो पहले कह दिया कोई नियम कानून नहीं है जब यह कहा है कि ग्रेविटी के अगें सीजें हवा में उड़ेंगी दिन में चांद नजर आएगा और साथी साथ सब नियम नो रूल्स दरूल तो आप एक्सपेक्ट करिए आप जो एक्सपेक्ट करेंगे उसे ज्यादा ही होगा यहां पर और वो जगह जहां खाने के साथ साजिशे और स्टैटीजीज भी पकती हैं जो यहां पर राज करेगा बिग बॉसे घर में वो राज करेगा सीजन दर सीजन ऐसा होता है हाला कि एकाद दो सीजन में ऐसा हुआ कि नहीं हुआ लेकिन इस बार क्या होगा वो देखना बाकि है अग्दम काफे इंट्रस्टिंग है किचिन डाइनिंग टेबल एक छोटा सार एविया जो है टेबल कटिंग बटिंग के लिए यहां पर भी रखा गया है चिकन नहीं आएगा तो इस चिकन को भी पका सकते हैं क्या नहीं यह नौनी टेबल है हम और यह क्या बिल्कुल अलग टाइब का प्लेटफॉर्म है और एक दम कॉर्णर पर है ओपन किजिन स्टाइल जो है वो बनाए गया है यूजुली इस तरह किचिन होता है मगर आज इस बार फ्रंट पे किचिन है खाना जो बनाएगा उनका चेहरा फ्रंट में होगा और टेबल टॉप तोड़ा सा लो किया है लास्ट टाइम से काफी इंट्रेस्टिंग है और किचिन पूरा भरा हुआ है अभी तक ब्रॉसरी नहीं भरी कि यह बता रहे कि टाइम है अच्छा क्रॉक्री जा चुकी है क्या इस चम्च से किसी की प्टाई होगी वहां बेलन और पता नहीं क्या- मद्धुरिमा और विशाल का कांड यारा आ जाता है यह जो है और किछन का extended area है जहां पर जार्ज हैं टोस्टर है बहुत सारा सामान है फ्रूट बास्केट्स हारके फ्रूट सो टोक्री की टोक्री आते हैं इन में क्या ही रखा जाएगा इन चोटे बास्केट में मगर काफी interesting kitchen है sink दो है क्योंकि इन sinks पर कम से कम इतना इतने तक भी अंबार लग सकते हैं इस sink के वरतन साफ करने तो सलमान खान को भी आना पड़ा है तो यह sink की महिमा अप्रम पार है और अवन भी है यहां पर कि अवन में क्या गरम होगा यह तो वक बताएगा कुछ पकेगा कुछ गरम होगा यह तो वक बताएगा लेकिन काफी interesting delicious colorful है kitchen में आपको वाल भी खाना चाहूंगी सबसे पहले यहां पर तो बिग बॉस लिखा हुआ है और एक कुछ and closed area as you fridge oh not bad fridge पूरा पेंटेड काफी ठंटा है वैसे गर्मी लग रही है थोड़ देर खेल तो मैं भी फ्रिज के अंदर जा सकती हुआ हम यहां ते पूरी बॉल्स हो है colorful है और थीम के साथ बहुत अच्छे सजा रहे हैं सब्सक्रिस की काफी interesting elements जो है उन्हें पेंट किया ग और यह है मी टीवी जी हाल जो सलमांगान यू करके जाते हैं इसी TV से कूदेंगे यहां पे पूरा वाइट पाइट बेक्राउंड होगा इन लोगों को सल्वानINE मूड के मूड के रंग दिखाई तो ये है, ये देखे, ये सफेद और काला नहीं, सफेद और लाल, घोडे की शत्रंज की जो बाजी है, वो रंगीन है, वो बिच्छाए गए है, यहाँ पर लोग बैठेंगे और तब सलमान खान उनकी क्लास लेंगे, और क्लास भी कुछ ऐसी वाली कि कोई कानून नियम नही ही होगा, आगे चलते हैं, बात करते हैं, सरकस, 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 जी हाँ, कौन सा जानवर, कि समय, कौन सा रूप धारन करेगा, इंसान के वेश में, किसकी कौन सी फीलिंग निकल कर, कब उसे चालाक लोमडी, कब उसे भीगी बिल्ली, और कब दो बिल्लियों के जगडे में रो चीन लेने वाला बंदर बन जाता है वो इस घर में दिखाई पड़ेगा सरकस तीम है आप देखर के को लोशियल बना हुआ है नीचे है डाइन टेल पर तनी सारी कुरसिया आप मैं गिनती हूं एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, सार, आट, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला तो सोला कुरसिया हैं कुछ अगर वाइल कार्ट जाएक थोड़े लोग बढ़ गए तो कुछ लोगों को यहां बैठने का इंतिजार करना पड़ेगा लेकिन हां इस इन देवल पर बहुत सारी बाते होंगी, बहुत सारी जगडे होंगे, बहुत सारे किसे बनेगे, प्रेम कहानिया डानिंग टेवल पर डेवलप होती हैं, हमने पिछले सीजन में देखा है, जब सब उठ जाते हैं और दो लोग प्रेमी जोड़ा, खाना-काने बैठा रता ह तो कहानिया हैं कहानिया है follow me रिंग मास्टर जो रिंग घुमाएगा और पूरा खेल अपनी तरफ मोड़ लेगा सबकी नजरें सिर्फ उसकी और ही होंगी वो यहां पर आएगा कौन होगा वो रिंग मास्टर वो यहां से अंदर जाएगा लेकिन फिलहाल यह दर्वाजा बंध है यानि जल्दी नहीं खुलेगा वो जब लोगो थोड़ी से आदत पड़ जाएगी उसके बाद जो है दर्वाजा खुलेगा और रिंग मास्टर का खेल शुरू होगा अब बिग बॉस में कोना ढूंदते हैं लोग भाई एक साथ भीड में तो बहुत साथ जुंड में तो भेड आते हैं शेर चीता अकेला चलता है लेकिन यहां पर शेर चीते भी जो है दो तीन लोगा ग्रूप बनाके कोने कोने बैठते खोप्चे पर बड़ा ही खोप्चा क्रिएट किया गया है जहां देखो वहां कोना ही कोना है प्लानिंग किया है विग्वास यह देखिए यहां पर तो लंबा वाला कोना है यानि ऐसा कुछ होगा कि बड़ा ग्रूप बनने के चांसे होंगे पांच-छे लोग अलग से बैठ कर बातचीत कर सकते हैं फिसे दो- फिस गुड़ दबीच तो क्या बीच होने वाला है इसके अंदर है क्या देखते हैं हम इसके अंदर क्या है ओके नौट बाड बहुत सारी चीजें हैं जो घर के अंदर सीक्रेट के तौर पर नजर आने वाली है मज़ा आएगा यह चेहरे जो हैं आप देख सकते हैं एक चेहरा है जिसके चेहरे पर बहुत सारे भाव है और बहुत सारे उतार चड़ा बहुत सारे रंग है वो हमें नजर आने वाले हैं अब यहां से हम देखते हैं और यह रहा कैमरा जो यहां पर मैठे लोगों क्याप्चर करेगा यहा कितने सारे 2000 के आसपास लाइट्स लगी हुई है तो लाइट्स की तो कोई गिंती ही नहीं एक ये सेक्शन भी है ये खुलेगा शायद बाद में फिलहाल बंध है खुल जा सिमसिम बोलने पर खुलने वाला ये सेक्शन अंदर से क्या गुल खिलाएगा ये तो वक्त ही बताएगा और वक्त आ गया है क्योंकि बिग बॉस का टाइम आ चुका है बिग बॉस में इस बार FSI भी बढ़ गई है वन नहीं वन टू थ्री फोर बीच के जी यहां फोर बीच के का फ्लाट आली शान फ्लाट भीया इसको फ्लाट कहना तो फ्लाट की शोभा बढ़ाना है आपको देखाती हो फोर बीच के है और उसके बीच में भी एक लाउंज बोट पार बहुत सारे कोने हैं इस बार बहुत सारे कोने हैं और चार बेड्रूम से और उन चारो बेड्रूम में क्या-kya होगा कैसे डिवाइड होगा हमने देखा वो एक लिद कर लडगा और लड़का और एक लड़की साथ रहेंगे हम देखा जहां बेट चुनने की कुछ चुठिविटी खोलने वाले हैं स्टेज पर एंटी वाले दिन पता चलेगा कि किसको कौन सा बेड्रूम अलाट हुआ है और दो वो लोग जो आपस में बात ही नहीं करते हैं वो रूमेट्स हैं होमीज हैं देखना होगा एनिवेज पहले बेड्रूम में जाने के लिए बहुत एक्साइटेड़ में आचाहिए आचाहिए थीरे से दर्वासा खोलते हैं ओ हो ओ हो यह बेड्रूम थोड़ा खास लग रहा है दो ही बेड्स है इसमें चार लोग इस पर अकॉमडेट हो पाएंगे दो बेड्स हैं एक सोफा है एक ड्रेसिंग टेबल मिर्र है वाँ इस पर तयार होने मेक अप करने की का कोई जंजट नियों की मिर्ट बहुत सारे हैं यह तो प्रॉपर मिर्र है हाला कि मिर्र नहीं है इसके पीछे कामरा जरूर होगा कामरा बलगे होते हैं एक आर पार दिखने माला शीशा है बाहर के यह बेड है और बेट शीर से कलर्स भी चेंज किया है अच्छा है बैड विसे काफी नरम है और ब्लांगेट भी कलरफुल है स्ट्रायपवुला अनदर से चेक और ऊपर से कलरफुल स्ट्रायप तैसारा का तो सारा का सारा का अचला सेप्सेंट बदला निमने THIS होते हम electrocAg बेंगे जोड़ी स्ट्राइबस वद दूब् संदूप वहा रखी है कि कुछ को ने देखकर मुझे प्रवलों कि याद आती है जब टेबल देखते हूं तो मुझे सधात अशानास जैने सेडनास के लिगते है जब बैट का कोई कोरा देखती तो मुझे तेजरन की भी यादा दी है बहुत सारी जोडिया यहां पर बनी जिनको हम सब और दिल बहुत खुश हो गया और उने एक वाश्रूम भी दिया है आये चल तलाश करते हैं बहुत सारे रंग देखने के बाद मेरी आंके थोड़ी सी वह हो गई जेबरा रूम ब्लाक इंड वाइट जेबरा का पूरा फील यहां पर आ रहा है आपको बेड की डीटेल्स और सब में ब्लांकेट्स में और यहां पर एक बड़ा सा जेबरा बना है जेबरा की क्या खासित होती है वह कैसे ना केमफलाज हो जाता है जंगल में उसे कोई धूंड नहीं पाता है शिकारी शिकार करने आता है लेकिन उसकी नजर उस पर नहीं पड़ पाती है अब क्या से इस रूम का यह तो वक्त आने पर चलेगा लेकिन हां यहां पर भी चार लोग अकॉमडेट हो स है दो सिंगल सोफा है पर जो बड़ा वाला सोफा था वो यहां पर मिसिंग है यानि की थोड़ी कम लक्षरी है यहां पर विंटेज वाला रूम जो हमने देखा था उससे परकुल मिलाकर के जिब्रा वाले रूम ने मुझे काफी इंप्रेस किया अग्छे प्रॉप सरकस वाला रूम लग रहा है काफी इंट्रस्टिंग एं मतलब खाली कैप्तें तक देखा ने में जाओंगी मैं कैप्तें रूम में काफी इंट्रस्टिंग आर्किटेक्ट है और जमीन पर पिलो रग कर के बताया गया कि बाहिया जब कर्पे इतना खु जमीन पर भी आराम फर्मा सकते हैं, काफी इंट्रेस्टिंग यहाँ पर कार्पेट है, सोफा है, एक विंटेज लुक, सरकस का लुक कही नहीं से दिया गया है, कलर्फुल ब्लांकेट है, एक सिंगल बेड भी है और एक डबल बेड है, यहने किसी एक शक्स को आजादी होगी कि वो अपना बेड जो है, चूस कर सके सिंगल बेड एक पफी है, काफी इंट्रेस्टिंग है, कलर्फुल वाइबरेंट और यह सरकस का जो चेहरा है, इसने तो मेरा दिल जीत लिया, यह उमंग कुमार की खासित है, इस तरह के बहुत सारे मास्क और बहुत सारे अर्किटे देखे, यानि कि रात को कुछ ऐसा हो सकता है कि बिग बॉस इन बल्प्स को जलाएं और घरवालों को शौक दें, तयारी करके रखे, सारे रूम ने लगा के रखा है, यानि रात को अचानक अनॉंस्मेंट, अचानक कुछ होना, वो सब कुछ यहां पर पॉसिबल है और अब यह है अगला रूम फायर, ओहो हो, ओहो हो, ओहो हो, फायर के तीन रंग, लाल, पीला और और ओरेंज, चार तरफ बस आग ही आग, बिस्तर भी लो है, थोड़ा बाकिस के साथ थोड़ा गरीब पैप का रूम लग रहा है, हाला कि यहां पर कुछ भी गरीब नहीं, बहुत exotic है, लेकिन यहां पर जो भी आया है, उसो कुछ सजा मिलेगी, ऐसी वाली feeling मुझे क्यों आ रही है, I don't know, पर आ तो रही है, यहां पर बल्ब जो है, वो भी देखिया, किस रखी है, ग्लोब के अदर बल्ब है, यानि कहीं ने कहीं, पुरा अंधेरा होगा, लाइट सजा मिले, वो यहां पर आकर रह सकते हैं, याद है न, आपको कितनी बार ऐसा हो चुका है पहले भी, जहां कुछ particular area में सजा मिलने के बाद जाया रहा था, तो क्या यह वो रूम है, जहां पर सजा मिलेगी, तब लोग आएंगे, अब यह तो एक अक्टूबर के बार, या अब बहुत शुरू होने के बाद ही पता चलेगा, मगर हाँ, काफी दिल्चस्त नजा रहा है हाँ, और अब वो जगह जहां Mr. and Miss Captain, वैसे Captain तो एक ही होता है, लेकिन आम तोर पर दो लोग आही जाते हैं, कभी Mr. and Miss होते हैं, कभी उन्पे गोई दोस्त होते हैं, तो वो है, वो हो हो, भया इसके जो जंग भी कर सकते हैं, ऐसा Captain's का room है, मैं यह कह रहे हूं कि जो facilities मिलेंगी, जो अधिकार मिलेंगी वो तो अलग है, मगर room कितना शांदार है, इसे कापेट पे कुछ जादा ही soft नहीं है, वाव मेरा पैर लग आधा इंच दब रहा है, not bad, not bad at all, और इस पर भी कुछ होने वाला है, पैड है, एक मसाज की कोई जगर है, या क्या है, पर काफे दिल्चस्प लग रहा है, जो भी है, एक sofa और Captain का bed, ओहो हो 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 हो, क्या bed है, red color का, पुरा honeymoon suite टाइप का बनाए गया है, अब जिसका यहाँ पे थोड़ा सा भी इश्क मुष्क का चड़ेगा, उसको तो हासल करना ही होगा, अपने या अपनी beloved के लिए ये कमरा, तो काफी attractive पार्ट है, ओ, पहली बार, first time in big boss history, जाकूजी भी है, ओ, हो, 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 अब तो Captain के room के लिए third world war हो जाए, तो हमें कोई आश्र नहीं होगा, हो सकता है, और यहाँ पर क्या है, क्या यहाँ पर bathroom है, क्या इसे master bedroom बनाया है, क्योंकि यह इतना सहरिया है, और यह बंद है, और यहाँ पर यह टांगने का, यह दिया हुआ है, तो मेरा शातिर, reporter वाला दिमाग के कह रहा है, कि यहाँ पर एक bathroom जरूर होगा, जो शायद उन्हें दिया गया होगा, काफी interesting captain's room है, म और मैं बन गई हूँ Big Boss Sola की first captain, क्योंकि मैं हूँ captain की room में अब तक, Big Boss Sola वालो तुम लोग नहीं आये हो, याद रखना Big Boss के त्यास से पहली captain मैं थी, Big Boss Sola की, क्योंकि यह captain's lounge मेरा है, यह jacuzzi मेरा है, यह bed मेरा है, वो sofa मेरा है, और वो जो जो भी है, सब कुछ मेरा है, बशब बहराल आपको इसे हासल करने के लिए बड़ी महनत मशक्कत करनी पड़ेगी, बट आइकन से, इस आल वो तुम तुम यह लाल पिलो, इश्क का तकिया, इस बार, किसकी प्रेम कहानी यहां परवान चड़ेगी, यहां सीजन 13 में, 14 में और 15 में, यहां बहुत सारी प्रेम कहानिया परवान चड़ चुकी हैं, और जो अब तक चल रही है, क्या एक और प्रेम कहानी यहां बनेगी, देखना होगा, बिग बॉस इस बार खुद खेलने वाले हैं बिग बॉस नहीं खेलते हैं वैसे तो बिग बॉस हर बार ही खेलते हैं दो लोग की जब लडाई होती है तो उनको एक ग्रूप में डाल देते हैं जब प्यार होता है तो उनको अगेंस ग्रूप में डाल देते हैं दोस्त होते हैं तब उनके हाथ कुछ और करते हैं, दुश्मन होते हैं तो उनके हाथ कुछ और करते हैं, मगर इस बार जैसा कि मैंने कहा है कि तेरी कहके लूँगा, ऐसा पोस्टर चपा लिया Big Boss ने, और उस खेल में जो सर्वाइव कर पाएगा वो ही टिक पाएगा बिग बॉस के फिनाले है पहुच पाएगा बहाल आप ये शॉट्स देखते रहिए और बाते सुनते रहिए इस बार सीजन पांच ये महिने भी चल सकता है कॉंट्रेक्ट आफी लंबे किये गये हैं तो क्या फेबुरी हाला कि अब तक जन्वरी में फिनाले होगा ये कहा जा रहा है पर हमने फेबुरी का फिनाले भी देख लिया है हम तो मार्च के लिए तयार है वाट से पोटीती नहीं हुआ है तो इस बार बहुत आगे जाएगा करन कुंद्रा, तेशी प्रकाश, तेजरन जिनकी प्रेम कहानी परवान चड़ी और लोगों ने बहुत अक्यूज किया मगर अब देखिये वो कहा है और किस स्पेस में है क्योंकि फीफा फूस कहीं ने कहीं बिग बॉस की तेह तक जाता है बिग बॉस जो है फीफा फूस क की आत्मा के साथ रहता है और यही कारण है कि बिग बॉस जब आता है तो फीफा फूस के अलावा कोई चैनल लोगों को पसंद नहीं आपाता, आईए साथ में और इस बार बिग बॉस सोला में FSI बढ़ गई है बड़ा मज़ा आने वाला है खुल के खेलो जगा ही जगा है एक नहीं चार-चार बेडरूम है और वो भी अलग-अलग क्वालिटीज के साथ मुझे लगता है आपको दंगे-वंगे करने पड़ेंगे, लड़ाई- उसके लिए अगर थर्ड वर्ल्ड बार भी कर ले आप तो वर्ट इट है इतना ही कहूंगे बैए